कि विवनिंग वेलकम तुलना सकेट्मी तो यस्टेदेए इंट्रोट्यूस चैप्टर नमबर फाइव कैल्कुलस एंटर किया मैथमेटिक्स कैल्कुलस पोर्शन कैल्कुलस इस ओल अबाउट इस वारे में बातशीत करी चीक है और प्लस कैल्कुलस का जो सबसे पहला टॉप होता है लिमिट्स जो क्लास 11 पर हमने स्टार्ट कर दिया था उसको हमें और इसके कुछ स्टेंडर्ड इक्वेशन्स भी हमने सीखी और होफुली आपने याद कर लियो क्योंकि इसमें क्या है हाद चीज इंटरकनेक्टेड यह चीज या दोई तो उससे अगली चीज समझन से मोटी मोटी बात भी मैंने एक चरांटीनिवेटिस से बनेगी होगा तो enterprises होगा तो ही मिसका डेरीवेटिव करेंगे करके चीज तो हरteenth इनओं हो नहीं हो करेंगे चीजि में बात करेंगे continuity की इसकी बारे में सीखेंगे and then फिर कुछ एक time मिलेगा तो questions की हम करें ठीक है तो जैसा कि मैंने आपको कल short में समझाया था कि एक function continuous है या नहीं है सबसे पहले तो continuity हमेशा एक point पर बात की जाती है continuity at a point हमेशा किसी function की continuity की बात करी जाती है तो एक point पर करी जाती कि उस point पर वह continuous है क्या नहीं एक function है वह function मालो इस तरीके से चल रहा है यहां पर ब्रेक हो गया और फिर यहां से continue करता है तो यह इस point पर discontinuous किस सब्सक्राइब उस पॉइंट पर इस पॉइंट आपको देखते नहीं पता करना है किस point की बात ऐसे क्या पर रोशक्रेंटेशन दूसरा तरीकाहा लिमेट्स एक तरीका क्या था सब्सक्राइब अड़ांlee तो कलम ने सीखा था कि function continuous तब होता है जब function की लिमिटेबल वैल्यू और function की वैल्यू जिस पॉइंट पर बात होगी उस पॉइंट पर एक्वल आजया लिमिटेबल वैल्यू मतलब टेंडिंग लिमिटेबल मतलब टेंडिंग जिसको अपन रिपेसेंट करते हैं लिमिट एक्स एक्स टेंडिंग तोवार्ज एस अभी वह लेटर व्ट करेंगे तो उस लेटर को नोंने कई बुक्स में ए भी लिखते हैं वो लोग एंसे आटी में उन्होंने सी लिखा है क्या लिखा है सो लिमिट किसी फंक्षन की लिमिट एक्सेंडिंग दुबाड़ सी और साथ में फंक्षन की वैल्यू एड़ सी यह दोनों एक्वल हो जाए तो उससी पॉइंट पर वो क्या ह सी अब उसको कैसे निकालते से तो उसको निकालने का तरीका क्या लेट एक्स एक्सेंडिंग टुवार्ड्स सी प्लस ठीक है यह दोनों फिर उसके एक्वल आनी चाहिए तब वह फंक्षन कंटिन्यूस होगा अब सवाल यह आता है अच्छा पहले इसके आगे क्या तरता है इसके आगे फिर इस एक्स टेंडिंग टुवार्ड्स सी माइनस को एक्स टेंडिंग टुवार्ड्स सी वाली लिमिट में हम कनवर्ट करते हैं वह कैसे करते हैं वह कल हमने सीखा था कैसे लिखूंगा मैं limit h tending towards 0 और function of x हो जाएगा function of c minus h इदर इदर भी extending towards 0 और function of x जाएगा c plus h अब ये दोनों सा बराबर होने चाहिए और finally ये बराबर होना चाहिए इसके तब जाके function हो जाएगा मेरा continuous ठीक है यहां तक clear अब बात ये करते हैं कि सर कब तो हम single limit में ही काम कर सकते हैं और कभा को दो लिमिट में काम करना है left hand limit right hand limit में actually split करने की जरूरत कब है तो उसका जवाब सुनो जिस point पे continuity की बात हो रही है जिस point पे continuity की बात हो रही है उस point के left side and right side में अगर function की दो different definitions हैं तब तो अलग-अलग limit में solve करना है और नहीं है तो कुछ नहीं करना single limit में काम करते हैं क्योंकि left hand limit और right hand limit अलग-अलग आने का doubt तब ही बनेगा जब definition अलग-अलग for example अगर में लिखा fx equal to 2x अब x equal to 5 की बात करूं तो x equal to 5 के left side में और right side में function एक ही pattern follow करेगा ही करेगा क्यूंकि definition ही एक ही है 2x अब आप 5 के left में लेकिन मैं पांच के left में तो दो गुना करो और पांच के राइट में तीन गुना अब डाउट क्रियेट होगा अब भी continuous हो सकता है अब आप 5 की left and limit and right and limit अलग अलग लगाएंगे दन यहां तक क्लियर है अच्छा जब left and limit and right and limits एक आ जाती है तो उस बात को mathematically कहते हैं लिमिट एक्जिस्ट लिमिट एट एक्स एक्वल टू सी एक्जिस्ट करने के बाद उसकी वैल्यू फिर एक्जैक्टली फंक्शन की वैल्यू एडट पॉइंट आनी चीए अब कई बच्चों को यह बरुसा नहीं होता कि सर जब लिमिट एक्जिस्ट हो गई तो फ कि हम सपोस्ट करो राइट से भी मानलो इस पॉइंट पर आ रहें ऐसे एक्स इक्वल टू मालो माइनस वह माइनस तूप है कुछ और आंसर है मानलो सेवन आंसर या त्री आंसर है तो यह वाला केस यह ग्राफिका भी प्रिजेंटिशन किसका होगा जिसमें लिमिट एक्ज लेकिन अप्रोच तो से मैं पर फंक्षन की वैल्यू उसका ग्राफ कुछ ऐसा दिखाई देगा इस केस में भी मैं डिसकंटिनियूस ग्राफ को लोगा क्योंकि यहां आके तो पैन उठाके उपर जाना ही पड़ेगा कि नई है एक्सकारना लिमिट एक्जिस्ट होने के बाद भी मैं मैं दोस सकता है तो उस पॉइंट स्क्षण की वैल्यू भी मैं आप क्या करा है सबसे और उसनी इक वर्ड लिखा है उसके अरियल कोई है यहांट सबस्क्सक्रणदा unique कि क्सकी होगी क्या वह प्रेल फंक्शण्स फंक्षण्स की बात दो रही है लिए लिए नंबर नहीं घुन जब्लूर्ण्पॉर्णी और वर्ल एकत tip x का इस वर्ली माणे सब्सक्सक्राइए एक रिएल पाउंशन क्या देपेंसर टीनों में पता है लेवंत में नहीं पढ़ा था आपको तो पढ़ा है मैंने अनुश्टा है तक लिखवाई है मूट्स उठाकर देखाऊं अब करता निए आपने कैसे कवर किया किया लेकिन आपको तो मैंने पढ़ाया थो मुझे तो पता है फॉंक्शन इसे मशीं फॉंक्शन इसे कि यहां से एक्स मिलता है और एक एपेक्स निकलता है यह सिखा है लिए और बदले में एफ एकस निकला दो हुआ ओसमें तो अब फंक्शन में केवल नंबर मिले ऐसा जरूर है मतलब जो मिलता है उसको डोमेंड बोलते हैं जो जो पॉसिबल इन्पूट्स हो सकते एक सक्कि पॉसिबल स्टम्डमें बोलते हैं बोलतेघन वोलते बोलो और अगर अपन डाले हम गेंगेवल नंबर के साथ खेले तब निकल के आते हैं रियल वैल्य फंक्शन से चिन फंक्शन की रेंज हंड्रेड परसेंट एक रियल नंबर हो क्या हो यहल नंबर क्या है जिस फंक्शन की रेंज्ज नंबर उनक्शन को बोलते हैं रियल वैल्यूर्य व मतलब जो डॉल है और फंक्शन की डोमेन हो रेंज दोनों ही रियल आ जाया है वह घ्राइं मेरा डॉमेन इंपुर्ट दे रहे हो आप वो खुद भी एक रियल नंबर हो और आउट्पूट ऑव्यसली एक रियल नंबर यह भी रियल यह ऐसे पांक्शन को कहते हैं और दोनों ही रियल नंबर है तो रियल फंक्षन यानि कि आप इंपुट में एक नंबर दोगे रियल नंबर और आउट्पूट में आया ऐसे फंक्षन को क्या गते हैं रियल फंक्षन सो कंटिनुटी की बात रियल फंक्षन में चलेगी आप ऐसे नहीं को गया होगा एक नंबर ही ना प्रियल फंक्षन एफेट्स सबसे पहली बात पंशन रियल ओना चीज एक पॉइंट सी नामगा क्वेंट पेवाइं पर करेंगे सुरू आख ना मैं कहूंगा एक्स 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 की डॉमें ना चीज अब सुना ज्यां से एक और चीज़ शुन आप इसी फंक्षन की डॉमें ने सारे रियल नंबर एक्सेट मालो फाइव इसकी डॉमें में नहीं तो आप ऐसे नहीं कहोगे कि यह डिसकंटिनूस फंक्षन पर वह डिसकंटिनूस नहीं तो दिखाए नहीं नहीं तो कंटिनूइटि उसके डॉमें के पॉइंट सब्ना दिनूइन भसत एसका करें przy मद्र चेक किया है जो तो वह उसकी डूमें का इसे कर रहे हूँ अब यह कंटिनुस कब होगा जब यह लिमिटेबल वैल्यू और फॉंक्शन की वैल्यू से मैं लिमिटेबल वैल्यू को भी दो पार्स में तो हो दिये एक स्टेंडिंग के बार सी मैंने जो मैं अभी करके दिखा है उसी को प्रिजंट करना सी प्लस और इसको भी हमने क्या कर करते हैं इसके बाद प्रणे करने के बाद टी है जो हमने एन इन्फिनीटी-गॉनीटी जेरीजिट्स का पंच टनिकालना ऊता इत्ता सरल सा सकाम है सबसे सरल सबसे बोरिंग पर एक क्योंशन खुद से करके देखेंगे क्योंकि क्या होते हैं कि ऐसी एक्सराइज दोखा देथे मतलब हमको लगता है लेकिन एक्जाम नहीं हो पाता क्यूंकि हम उसको बिल्कुली लाइटी लेकर प्रैक्टिस एक बार भी नहीं करते हैं ठीक है ना है बड़ी सरल बत बहुत लंदी बहुत है कुछ ओमिटेट है उसमें से यह सारी है पूरा अप्टिक कौन सा घटा है इक्वल को यह है कि मैंने कहा एक्ष एक्वल टुट्री पर चेक करों यह अब चैक कर दोगे मैं को पॉइंट नहीं कि स्पॉइंट इनंगी तो आप पॉईंट ही निया तो है इसका मतलब इसकी डॉमेन के हर एक पॉइंट पे मुझे चेक करना है अगर वो उसकी डॉमेन के हर एक पॉइंट पे continuous है तो वो अगला नोट पड़ो करते कैसे हैं क्यूशन में बढ़ा है आपको जिता बयाना कर रहा है बाकि मीनिंग वाइस मैंने इस इस फंक्षन कंटिन्यूस मैंने बताएं एक सब्सक्राइब करो उसकी डॉमें क्या हो आपको सोच तो उसकी डॉमें के हर एक पॉइंट पर आपको अब वह चीज़ चैक करते हैं उसका तरीका भी क्यूशन करेंगे तब देख यह चीज़ देख रहे हो यह चीज़ देख रहे हो बास यही इसकी जगभी सिंगल लिमिटी चैक करने जिसमें अलग-अलग है तो ही दो चैक करने ना परफ़र सा बोरिंग वाम हैं यह जरूँ है ठीक है अब बात करते हैं अगलीची क्टिनियूस फंक्शन का अल्जेब्रा देखने है अल्जेब्रा मतलब समझती हो क्या होता है जोड बागी गुणा तो देखो बहुत ही सरल सी बात यह कहता है कि दो रियल फंक्शन की बात करेगा एफ एक्स और जी कि अगर वह दोनों को इसी पॉइंट पर तो उनका संभी और तो और उनका जो रेशियो बनेगा उनका उसी पॉइंट में एक शर्त है नीचे वाले फंक्षन की वैल्यू जीरो नहीं होनी नहीं तो वो अगेर इन डिटर्मेंट फॉर्म या इन नौट वैलिट फॉर्म बन जाएं ठीक है तो बड़े ही सरल सा कॉंसेप्ट है इसक्तिमाल करना चाहिए कि इसका सब्सक्राइब को ठीक है क्या कहे था मैं कि इनका और चपी प्र सब्सक्राइब करना चाहिए कैसे मालों फॉंक्षन आ गया साइनेक्स डिवाइड़ गाए एक स्कॉयर माइनस तो एक तो आप यह बड़ा सारा साइनेक्स दिवाइड़ यह वायर माइनस टू फशंक्षन च्रहिं कर रहे हैं और यह क्या வां नहीं पर यह इंपोर्टेंट चीज है कई बार अलजेब के बड़े कुशन को शॉर्ट में इन पॉइंट को लिखकर सॉल किया जा सकते एक पॉइंट लिखना है पस हमको तो हम इसको अलग एफ एक समाल लेंगे एफ एक सब्सक्राइब कर लेंगे और फिर लिख देंगे कि एफ ए और तो और तो और अलजेब्र आमें एक चीज और स्पेशल निगल गया थी ओंपोजिशन तो फंक्शन करना सिखा दा ना हमने बदा थी आप इस पहले इंपूट निकला उसको उसमें डाला फिर उसका आउट्पूट निकला इन दोनों को अगर एक क्वाइंट बना यह वह बना वह भी अश्चन से लिखा है क्यूंकि हमारे पास डो मशीन से है हमारे पास क्या है यह मैं रिए लिए इसको नों ही लिए नमर्यन गोई मिल जा A, B, C पर अगर यह real valued है तो यह answer तो एक number देगी अब जब यह answer number देगी तो इसको तो number ही मिला ना तो overall दूसरा वाला real function बनने के लिए इसका real valued होना तो at least जरू दिए तो यह इसको मिले कुछ भी यह answer at least क्या दे एक number देगी अब number इसको मिलेगा तो इसको तो number मिला और यह number ही दे लिए तो बाद वाली जो machine है वो तो real function बनी न तो इसी लिए इसमें real value लिखा हुआ है कि हो सकता है कि पहली वाली को जो domain मिले वो non real number मिल सकता ठीक है तो fxdx अगर दो real value function है तो और fx भी उस continuous है उसके domain में और अब देखो इस चीज आपको समझ में नहीं आ रही होगी कि सब्सक्राइब इस समझ में नहीं आ रही होगी मैं डाग्राम बनागे बताता हूं अभी तो मोटा-mोटा-mोटा यह समझो कि fxdx2 अगर functions continuous है तो उनका पॉंक्शन जो बनेगा जो भी कांपोजिशन बनेगा वह भी इस पॉइंट पे अब यह कंपोजिशन कैसे बनाया उसके लिए composition पर आपको पकड़ अच्छी हो नीची तो आपको मैंने सिखाया था लेट से में पास मैं पास तीन सैट्स है कंपोजिशन के लिए तीन सैट्स बना देते हैं ठीक है ओके मालों यह function है ठीक है अब मुझे बताओ सिनान का कोई पॉइंट है इस पर f of x अफ लाया करें निए तो बदले में आंसर जो मिलेगा इसको मैं हाल फ्लाल f of c लिख दूँ तो अब दूसरे को जी को तो f of c मिला ना तो मैं इसके डॉमेन पर इसके डॉमेन पर तो इसलिए वहां पर क्या लिखा हुआ है कि एक सिक्वल टू सी पर कंटिनियूस हो और जी ओफ अब और यहां पर लिखा हुआ है और मोटे तोर पर बात करें तो दो फंक्शन सब्सक्राइब अगर इसके तो उनका कंपोजिक फंक्शन भी कंटिनियूस होगा ओके यहां पर हमारी यह इसके नोट्स फत्म होते हैं अब चलते हैं एक स्वाइज पर कुछ एक क्यूशन से लिख लेगा आप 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 इस दानेक्स एस्ट एस्ट को करते बंद आजा एक्सरसाइज पर इसना वर मता सक्क्तियों नहीं वुक होगा आप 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 आ आप आप अब आप टो सब्सक्राइब तो मैं क्या करूंगा इसकी देफनिसन पर जी पर पर साइब सब्सक्राइब तो जीरो के लेफ राइट साइप नहीं बदल रही है ना बदल रही है इसमें क्या निकाल हुआ लिमिट एक स्टेंडिंग टुवार्स जीरो ओफ एक्स निकाल कि यह कैसे निकाल अब इसको स्प्लिट करने के ज़रत है निए और स्प्लिट करने के बाद फिर एच वाली फॉर्म एक्स की वैल्यू जी ओप लेमिट एक्स टेंडिंग तुवार्स जीरो एफ एक्स की वैल्यू क्या है फाइक्स माइनस त्री याने कि इसकी लिमिटेबल वैल्यू माइनस त्री है याने कि जैसे जैसे जीरो तरफ बाप्रोच कर रहा है वैसे वैसे फंक्शन माइनस तरी ही तरब अप्रोच कर रहा है इस चीज का मतलब लिए कि दुरुआ कि नगए पहुच्छा पर पहौँचा ठीबिया निकालेंगी देम फसी गऊलो क्या इक एप खिर निकालो जटकर था अब आपको करते हैं एक तरी के से बेकार सा काम है पर करना है ठीक है ना वहां पर भी जिरो पुटब किया यहां पर जिरो जब पुटब करते हैं तो इंडेटर्मेंट फॉर्म के कारे में आएगी आएगी गबढ़ाते नहीं लेकिन वहां पर लिमिट को जब याँ अगर आजाया तो फिर लिमिट एक वेशन्स याद होनी दिरे दिर आगे वड़ेंगे तो ऐसी इंडेटर्मेंट फॉम्ड भी बंती जाएग तो फिर एक लिए लिए लिगवा में यहां पर है लिमिटेबल वैल्यू पॉप कान एपक्ष तैस ते एक संदिंग त्वास एफ एक से गीवन फॉंक्षन एफ एक से इस कंटिनुएस इस इस कंटिनुएस एड एक से काम नहीं कुछ प्रॉपर स्टैप्स आपने को याद रखने पहले यह करना है अब अगला क्या है एक से माइनस भी करूंगा तो इसे में चेंज़ अब एक सेंडिंग टॉड़्स माइनस त्री हो जाएगा एक सेंडिंग टॉड़्स माइनस त्री जाएगा तो इसका ध्यान रखना है और याद टॉड़्स एट्ल्स त्री त्रीज थीडिंग ट्ना ओगा ओगा एटीं मिनस अग्टें तो लिमिटेबलब्लमाइन सैति ना ओर फंक्चन की यह पनल्यू एग्ट मैनस त्रीड-़्या तटीं मैंस गर्याइग तो यह पाफिए चाहिए और पाइंड मैनस सो लिमिटेबल वैल्यू एट माइनस त्री एंड फंक्षन की वैल्यू माइनस टीक दोनों की दोनों आ रहे है माइनस एटीन एफ इस इस पर एक्षिस काम है ठीक है चलो आगे बते हैं अब है एक्षामिन करो कंटिनुइटी इसकी इस पॉइंट पर सेम सेम बस उसमें तीन पॉइंट्स दे रखे थे इसमें दो पॉइंट एक पॉइंट दिया है एंड वन मोर थिंग फंक्षन क्वाड्रेटिक दिया अच्छा आपने स्टेट लाइन वाला चैट्टर पढ़ा ह तो आता है आपको कैसे बनाते हैं लोग फॉर्म में करके या स्लोप इंटरसेट पॉर्म में करके वह सब सीखाता हमने देखो एकॉल टूफाइव एकॉल टूफाइव एकॉल टूफाइव प्लस एकॉपेर करेंगे आपकी जिंदगी में आया है इसलिए है कि आप इसको धेखके फटावर से अपना दो देखो तो आप देखो एक सिकौल टू जीरो पे कोई फॉइंग चलता गया एक सिकूल टू-3-3 यहां रहा होगा इसपे भी चलता गया जांता से ब्सक्राफ से ब्सक्तिनियुस हे या सब्सक्राइब लेस्ट सब्सक्राइब क्या फंक्षन वह बोलो एदे गिवन फंक्षन इस तो तीन तक करते हैं आजाना तो एद गीवन फंक्षन इस वह लो क्या है एफ एक सिफ़ल टू माइनस और चेक आपको चेक्वल टू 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 लिमिटेबल वैल्यू और एक स्टेंडिंग तो वार्ड्स तरी निकाला फंक्षन थ्रीपे चेंज नहीं हो रहा है किसी पर ही चेंज नहीं नहीं हो रहा है जब किसी पर नहीं हो रहा है तो आपको 3 पर चेक करना है मुद्दा तो यह कि 3 पर चेंज हो रही है कि नहीं हो तो इसको निकालने के लिए क्या करूंगा लिमिट एक स्टेंडिंग तुवार्स त्री और एक स्टी वैल्यू रख देंगे हम 2 एक स्क्वाइर माइनस वन जस यह माइनस त्री दा यह इतना फ दूरी निकालें सफ प्रीक एसे निकलेंगा वही तो इन्टू एक स्ट्रीच प्रीका स्ट्रीर माइनस वन नाइन टू यह 18-17 यह लिमिटेबल वैल्यू ओफ एकस लैंट एक डिन ट्वार्स ट्रीज इस एक्वल टू तो एक उप ट्री आ सब्सक्राइब करने में वह भी सकता है नहीं हो सकता है यह ले रहा चलो अब थार्ड में एक्जामीन करनी है पर आपने क्या चीज नोटिस करी थार्ड में नहीं बात किस पॉइंट पर चेक करनी है वह पॉइंट गीवन लिए यहां से पूरा चेक्टर की का सबसे बखवास कुछिए न अब आपको इसके डोमेन के हर एक पॉइंट पर चेक करनी है क्या वह सुच्छों दोमेन में तो लाखों करोडों नहीं अर्बों इन्फाइनाइट पॉइ पॉइंट तो फिर क्या कर तो हम क्या करते हैं देखो बेटा रहा अब देखाव आपके जैसे घर क्वेंगे आपके संपल परने आएं अब करना कि माल की च्छोड़ी से चेक करना अब मालों आप पूरा बढ़ा हुआ होगा है तो पॉसीबल एक-एक तो उढ़ा पॉटां में डालके चेक करें क्या करते हूं अगर सेंपल पास तो माल पास सेंपल गंदा तो पूरी डॉमेंट कोई भी सी नाम का मैं मांगूंगा जो उन पूरी डॉमेंट का सब्सक्राइब अगर मौनीटर से सवाल पूछा टीचर ने मनेंगे क्लास इंटलिएंट और मौनिटर और मोनीटर रही यह इसका प्रेजेंटेशन के देखना है बागी तो बहुत सब्सक्राइब सब्सक्राइब फंक्शन इस एफ एक्स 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 माइनस सबसे पहले मैं इसकी डॉमेन क्या होती है इसकी डॉमेन क्या होती है बोलो लीनियर फंक्शन है डॉमेन इसमें तो एक्स की यह कोई बन सकता है ना अगर यह function दो पार्स में दिफाइंग हो रहा होता तो इसकी डॉमेन को भी दो पार्स में तोड़ना होता है जैसे मालो 5 पर टेफिनिशन चेंज कर रही है तो इसकी डॉमेन को तोड़ देता मैं माइनस इंफिनिटी से 5 तक एक ले लेता और 5 से पॉजिटिव इंफिनिटी अलग लेता ऐसे करते लेकिन तब जब फाइव के एड़ेकर से डेफिनिशन चेंज होती है पर ऐसा ही है इसक है कि अब मैं इस डो में रियल नंबर में से एक छुज कर लो हम सी जोए है और लिकूल मां फॉर एनी सी बिलॉंग्स तु दॉमेशन होगा तो मेन र मेंसे ज़न जुए होता हो कोई वह सकता है कोई साम है हूं एसा नि प लस्हक्राइव कोई भी सी होगा होए होगा और उस सी के हिसाफ से लिमिटेबल वैल्यू और फंक्शन की वैल्यू निकाल और चेकल को से नहीं सी के साफ से अब वह सी फारी टूबन कुछ मिल रहा था भी निमिटेबल वैल्यू ऑफ एक्स टेंडिंग तुबार्ज सी लिखूंगा आप मैं क्योंकि नंबर तो यह नंब और फंक्शन की डेपिनिशन दो नहीं है तो फिर मैं सी को सी रखूंगा मलब ब्रेक निकार ओके लिमिटेबल वैल्यू और एक्स टेंडिंग तो वार्डस एफेस की वैल्यू वह लो टीकिए अब एक्स की जगह सी रखना है और एक्स की जगह सी रखने से से या नबर तो रिएल में से पांच घता दुमा तो ऐसी एसी कोई नहीं बने ही यानी यह रियल ही रहीगा लूप लिएल जोड़ेगा कि कि अब फंक्शन की वैल्यू एड़ सी यानने एप उफ सी वह भी उतनी आईगी एप एप एक सी से रिप्लेस करूंगा तो सी माइनस तो करना पर तो वही पाम है पस एक यह लाइन एक्ट्रा लिए पॉइंट नहीं दिया नहीं तो मैं सी ले लिया पॉइंट इतना सा काम एक्ट्रा करना समझाया तो क्या करूं है एक को एक हा builder यह हो सी कि केने इक फ्याल टू आंसर क्या ए सी माइनस वाइब और आप मेंशन कर दो फॉर सम सी या फॉर एनी लिखो कोई भी ले सकता हूं है जोरो नहीं को एक पर्टीकुलर सी लेना है लेकिन यहां पर मैं कोई भी ले सकता हूं वार्णी सी बिलोंग्तू दो में में किके सो सो बबीवन क्या से जगीवन क्या सूंशन इ game फॉं मझन इस कुंति इन है इस कुंतिनिमास संठ ini माइन एंडन तो मन छे कोई टिनिबे लिए ओका इन कुंतिनिव से कोई भी कोई पॉइंट सी इन इस डोमेन एट एक तो इसका कंक्लूजन को गया ओके लगा रहा है सोचो मुझे अरसाल करवाना करवाना पड़ता है मुझे कितना बखवार किया है अब दीरे दीरे इंटरस्टिंग बनेगा इसा नहीं जैसे जैसे आगे बनेगे लिमेट इक्विशन पगर आएंगे यहां तक लियर अब सेकंड पार्ट में क्या खरेंगे यह इतना सलिया ना सेकंड पार्ट में सोड़े स्पीड पकड़ रहा यहां पर लिख में सी रहा हूं लेकिन सी है तो एनी रंबर इसका यह बिलॉग किसको कर रहा है चलो यह देखो अजश को खब सी रहा है तो रीयल नंबर के में से कोई बील अलिमेंट होगा और रील जो हो एक्युक्य और एक स्को बस हलपलल वोल शी रहे कि मुझे पता नहीं हो सी होन कुछ स्बसक्राथ कूँ लेट सिट नेक्स पार्ट में क्या गरेंगे कि नमबर तू वोलो प्लिशनमर तू हमारे पास एफ एक्स इक्वल टू अब देखो इसमें आपने लगाने अलजेब्रा वन डिवाइड़ बाय एक्स माइनस निगे वन डिवाइड़ एक्स सबसे पहले तो अच्छा इसमें अल इसकी डॉमेंट बताओ सबसे पहले है एक्स की डॉमेंट नहीं करने के लिए एक्स की वैल्यू फाइफ नहीं करनी पड़ेगी समझ गया है तो इसकी डॉमेंट लिखता हूं पहले मैं डॉमेंट है इसकी एनी रियल नंबर माइनस फाइब यस और नहीं है बताओ अब अने रियल नंबर माइनस फाइब यस योगे डॉमेंट ना for any see you point to the animals net for any see belonging to domain domain to be that domain r minus a single point file he cannot for any C belong to demand r minus five we have let's find the लिमिट ब्ढ़ गैर ले लिमिटेबल वैल्यू आफ एफट कि वैन एकसिस टेंदिंग तो वार्ट की तो चैनल याद गया है नोगा था चैकर लिमिट एकसेंड दे सी और एक्स की वेल्यू का एक्स मैंस तो मैं क्या करूंगा एक्स की वेल्यू सी पुट अप कर दूंगा तो क्या आंसर आएगा बन डिवाइड़ बाए सी माइस पर अब आपको सर यह फंक्शन है ना इसमें सी की वेल्यू 5 नहीं होनी चीए तो वैसे ली कह रहा हूं ना मैं सी बिलॉंग्स तो इसमें 5 है क्या यह यह इंडिटर्मेंट फॉम नहीं होती उसका आंसर इंफिनिटी हो जाला है पर वह तो इंफिनिटी भी नहीं आ हमारा यहां पर आंसर हमारा आंसर ही आपर उसकौइंट यह फाइट है जो डोमें के पॉइंट सी नहीं उसके चैक करनी नहीं है पांच के अलबान नंबर्स पर सकती तो मैं लिख दूँगा ओर NEC नौट एक्वल तो 5 या फिर फॉर एनी सी बिलोंगिंग तो आर माइनस फाइब यह तो के लिमिटेबल वैल्यू या अंसर होगे लिमिटेबल वैल्यू बसी की यह पाबंदी है ओके नाओ फॉक्शन की वैल्यू एफ ऑफ सी तो वही निकलेगा वन दिवाइट पैसी माइनस five for way is a bit of stats so we have so we have limitable value of fx x belonging to c equal to f of c equal to answer 1 divided by c minus five for any c belonging to r minus five hence and the given function is continuous एंस दर गीवन फंक्शन इस कंटिन्यूस एट एट एनी पॉइंट सी इन इट्स डॉमेन अब दोमेन मेंशन कर दो इन इट्स डॉमेन और डॉमेन क्या है आप माइनस और जो डॉमेन में नहीं उसके चेकी यह फंक्शन भी कंटिन्यूस है अभी तक तो जितने फंक्शन देंगा सारे इस फंक्शन लिख दूंगा मैं अब इसकी भी डॉमेन जो है कि अब इसकी भी डॉमेन जो है है वह बताओ क्या है कि इसमें भी एक्स क्या हो सकता है माइनस वाइव डॉमेन एक्वल टू आर माइनस कि चलो सो सी लेना पड़ेगा कि पॉइंट तो चैक भी नहीं हो सकता इसकी डॉमेन में नहीं हो डॉमें में एक उसकी बताओ सो भी कैनोट चेक इट माइनस वाइब और एक्वाइब इस चैप्टर की सबसे बड़ा डिसएडवांटेज बताएं कि पहली दूसरी एक्सराइज में बच्चे का इंट्रस्ट लूस हो जाता है इसलिए फिर आगे का चक्तर भी समझ नहीं आगा इंट्रस्ट मत करना इतना भी बोरिंग टॉपिक इंट्रस्ट बना आया रहता है इसा मनना चोटा सा करलोंगी तो इंट्रस्ट बना रहेगा ओके सो वी है लिमेट extending towards c of fx there is no two definition single definition से चल रहा है काम so limit extending towards c बोलो function क्या मेरे पास बोलो x square minus 25 divided by x plus 5 यह है तो मैं सी रखो उसके अंदर तो सी जब मैं रखना तो यह हो जाएगा सी स्क्वाइर माइनस 25 divided by c plus 5 अभी यह सी की माइनस 5 वैल्यू पर यह नोट होता लेकिन सब्सक्राइब करें आजो और सो function की वैल्यू निकालते हैं एफ और सी निकालते हैं तो सी स्क्वाइर माइनस अच्छा यहां पर लिखना भूल गया है कि यहां पर सी की वैल्यू अब देखो इस इस के अंदर तो सी की वैल्यू माइनस 5 रखने से कुछ नहीं बिगड़ेगा अगर मैं इस पार्ट में सी की वैल्यू माइनस 5 रखन तो कुछ बिगड़ेगा तो यहां पर भी यह सी जो है कुछ भी हो सकता है ऐसा नहीं कि यहां पर सॉल होने के बातों से डिपाइन हो जाना तो उसकी दोमें नहीं नहीं समझ गया है तो क्या लिखूंगा मैं पॉर ए दोमें डोमें क्या है आर माइनस माइनस ठीक है आगे काम कर लोगे स्कूशन में चलें डारेक मॉडूलिस में अब अगें एप आप सीवी पैसे निकालना है एप आप सीटांसर भी यही सारी कैलकुलेशन करके और यह की यही लाइन लिखनी है एंस तक इवन फंक्शन इस इस डोमें और डोमें लिख देना आर माइनस माइनस तो हमने क्या करती है पता हो जैसे 3456 तो पुट नहीं किया जाता है पहले इसको एडेंटिटी से सौल्ल किया जाता है और फाइनली अभी हमने देखा जया तो गलत किया आप पहले बचा क्या एक सिस्कार माइनस 25 चाहता है एक स्ट एस माइनस 5 तो आप जिशेंस यह करना यह करना है एक स्टैक्स वाइनस फाइडबाइड एकस प्लस फाइड पाइडिड लगाया रखना लेमेट एक स्टेंडिंग त्वाड़स सी एसे लगाया उसको और फिर नेक्स सब्सक्राइब करना है हमेशा हमेशा दन चाहिए सब्सक्राइब आपको सब्सक्राइब करें तो पहले तो अब मुझे बताव मॉडूलस एक्स ग्रेटर निकल तूसी याने कि याने कि अंदर वाला आमाल एजटेस के बाहर आज जाएगा एकक्स कोपी कर दो गए गांज वाली चीच की या और अंदर वाला आइटम का नेगेटिव कर दो मॉडूलस के अंदर वाला आइटम का जब इसकी वैल्यू इसको फॉर्दर और सॉलुशन को फ्रॉडब कर सकता हूं यह तो ओरीजनल मॉडूलस एक स्पेशल कैसे मॉडूलस एक स्माइनस फाइब इसकी यह बनी और अच्छा आपको पता है ऐसे बनता है बीडिवी शेप का ग्राफ और एक माइनस फाइफ है तो फाइफ पर जाके शिच निट करेगा प् आएखिए एक्स माइनस फाइट एगा प्लस वाइगा और माइनस एक्स हो जाएगा फिल्ट हो जाएगे तो नो वैन एक्स लेस्ट तो यह मेरी फाइनल डेपनिशन आफ द लीवन फॉंक्शन अब मैंस फाइनल डेपनिशन को देखूँँगा पीछे क्या वाइज आप देखिए एक्स पार्ट या पार्ट से बढ़ा है तो ये इस पार्ट पे डेफिनीशन चेंज हो रही है तो अब इसकी डॉमेंग को भी पार्ट पे प्रेक करना पड़ेगा क्योंकि इसने पार्ट अगर ये पूछता अगर ये पूछता कि पार्ट कंटिनुविटी चेक करो 5 पहां कि पूचा क्या था था इसनी क्या कि करो तो अब आपके लिए तो सारे रियल नमर है तो सारे रियल नमर लेकिवा आर को अब इस आरक्म केर्द में दे 12 में ने अक तो पाथ है चोटे नमब एक एक जाएग्जैक्ट लिब सब्सक्राइब करने का तरीका है क्योंकि पाइब साइब सारा काम ओके शुरू करो तो यह थोड़ा सा लेंदी पूशन है हाँ पहले तो मैं डॉमें कि सब्सक्राइब मैं लिखता हूं माइनस इंपिनिटी तू फाइफ इसमें फाइब भी शामिल नहीं यूनियन एग्जेक्टली पाँच यूनियन पाँच से लेगे प्लस बोलो कोई डाओ लेटेट बीवन यूनियन डेटू यूनियन अब आप एक एक करके डॉमें वान तू एन तो पहले वन एन थ्री पे चेक करते हैं क्योंकि वही है फॉर्मेलिटी पिसले कुशन से मैं बहुत सारे नंबर्स है तो सी लेना पड़ेगा और इस पूरी इंटर्वेल में एक ही डेपनिशन है तो सीव लेका जब एक ही डेपनिशन होती है तो क्या करना होता है फॉर्मेलिटी वाला ही ठीक है ओके चलो तो लिखेंगे कैसे यह तो मैंने प्रेक कर दिया अब केस व माईनस इंविनीटीटव एक तो एक है तो फॉर एनी सी यहां पे तरीका और एनी सी एर ओर एनी सी स्मॉल सी लिखना है एक ना बेलॉंग्स तो टी-1 विच इस वाट विच इस माइनस इंपनिटीटीटीटू अच्छिक वेली मेट वेली सी पर और फंक्शन वेली सी पर कि वह नेगी लिमिट अफ एक्स एक्सेंदिंग तो वास सी एक्वल तो निकाल दी सोचो कि यह सी अभी कहां है मायनस इंपिनिटी से पाइब के बीच में सो उस जगा पर फंक्शन की कॉंसी डेफिनिशन फॉलोगी दो डेफिनिशन की जब एक थी तो सोची नहीं रहते लगाया जारत लगाया दो तो पांच से छोटे नंबर पर कॉंसी डेफिनिशन है यहां पर आप यहां पर वह सी जो है इस रेंज की फॉलोगी अब यहां पर आप एक्स की जगर क्या रखेंगे सी तो इस इक्वल तो फाइफ माइनस अब यह सी जो है इस डोमें का एक ना अब फंक्शन की वैल्यू एड़ एड़ सी और एप और वही निकलेगी क्योंकि सी किस रेंज का है इस डोमेंड का इस डोमें फंक्शन की डेफिनिशन की आतीं फाइफ माइनस एक्स तो यह जाए गई है पाइफ में पाइफ से बढ़े नंबर में तो वही वाली रामायान है वही पोरिंग सा का महाना एक्जेक्ट पांच पे कुछ इंट्रस्टिंग का क्योंकि उसमें फं तो आपक्स एक्वल टू एफ और इकवल टू जो आंसर आया था फाइफ माइनस ओके ना अच्छा यहां पर यह भी लिख दो कि सी की वैलिव का कहां से कांट प्याना पूर एनी सी को और एनी सी बेलोंगिंट टू क्या डॉमेंट है यह माइनस इंपनिटी टू था दिदर टू टो प्रन थी मेलोंगिंग को सी जरू को शुक्ला belonging to minus infinity to the case one concluding statement so we can conclude that the function is FX is continuous so we can conclude that FX is continuous at any point C in domain दिवाई अपन्सका एक Keeping Direuk कि यहा पे क्लिक्राइगा दोमें यूत होद्लम जाया एक अगि केस तो टू है लेकिन डॉमेंट थी ओक्या उसके बाद फिर आजाओ यह फंक्शन निदेफिनिशन अब पाथ से बड़े नमगर के लिए तो यह एक्स माइनस फाफ लिखो और उसे साथ से आंसर जो हो जाएगा सी माइनस फाइप ठीक है यहां पर डॉमेंट चेंज कर देना कई जाएगा सी माइनस नदां प्रोड मेंट चैंज कर देना डॉनों का यह माइनस फाइप ऑर एन्asten कर देना clicked बोलो टू तो तो जाया का अब चलते हैं चले जो में जो नाँ पूस्ति इस अ अगेस एक्स था है एक्स एक्स प्रेट एक्सक्राइट पर चैक हो रहा है एक्स एक्स पर चैक्स पर लिदे बाऊंग एक्स बेलॉंग टू डोमेन डीटू थी टीके न बाइन डीटू क्या है एक्जेक्टली पाँच यह तो केस को इत्रोट्टूज कर दिया अब एक ही पॉइंट तो एक अब और फांच लेफ्ट एंड राइट साट पे लिमिट अलग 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 हैं तो we have left-hand limit right-hand limit अलग-अलग निकालेंगे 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 लहल लेट-hand limit एकस एक्ष एक्ष एक्वल तो 5 यह निकालने वाला है कैसे लिमिट extending towards 5 negative negative side of 5 of fx कैसे निकालते हैं बेटा सबसे पहले तो फंक्षन की डेफिनिशन लिको फाइफ के नेगेटिव साइड पर क्या है तो पहले तो फंक्षन लिको फंक्षन लिको क्या है नमार उपर देफिनिशन क्या है 5-5-5-5-6 अब limit को convert करो हैच अब अच्छा आप यह काम मलब दो बातों यह दो फंक्शन की डिफिनिशन लिखना और इक लिमिट को करने काना आप दोनों में से कोई भी काम पहले कर सकते हो और सो नबर करो देखना कैसे क मेंज स्टेंड ढलिए टो एग starting two months होगय है है कि यह नमबर है क्या है उसको सुलुशन में ला सकते हैं कि इसलिए आपने एच पहले जीरो थे ला सकते हैं 16 कि चलेगा 5-5 यह चोटा सा नमबर मैंनस कर रहा हुआ और राइटन लिक जाने के लिए के लिए नंबर प्लस कि इसको इसको इस लाइक लिमिट एच टेंडिंग टुवार्ज जीरो यह क्या हो जाएगा बोलो 5-5 तो कट गया और माइनस माइनस प्लस एच लेगा के वन अब आप एच की वैलू जीरो को टब करो तो आंसर इस जी लेप्ट एंड लिमिट आगा है याने की जैसे जैसे एक्स पांच की तरफ बढ़ रहा है IT से तो फंक्शन 0 की तरफ बढ़ रहा है और हो जिसको अगर तो अश न यू बढ़ रहा है तभी तो यह भी तो यह जो घरbowृ की तरफ जा रहा है तो एक्चुल इस पॉट कई क्या बोलोगे 5,0 तो एक्स पांच की तरफ गया तो वाई जीरो की तरफ गया तभी तो मेरी लिमिट क्या निकली जिरो निकली ओके समझाया या यह तो ग्राफिकल थोड़ा सा मीनिंग था इसका अब आरे चल अब आरे चल एट एक्स एक्वल टुफाइब अब मैं पांच को राइट साइट से अप्रोच करूं तो मेरा फंक्शन किस और अप्रोच अप्रोच होगा यह निकालना है तो उसको री प्रेज़ेंगे कुछ और इप्रेजेंट कैसे करेंगे हम लिमिट एक्स लिमिट एक्स पॉर एक्स तेंदिंग तो आज पॉसिटिव साइड ऑफ में अब अब मैं हमें सब्सक्राइब जर सामने करता हूं तो एक्स की जगह अब प्लस हाएगा एक्स की जगह एगा इसकी जगहाएगा था फ्लस एच और आगे मानस प्लस गटाई लिखा हुआ है सब्सक्राइब अब फंट्ट की वेल्यू एट जीरो यानने की अब क्या नेकालेंगी हम फंट्ट्ट की वेल्यू एट जीरो नी फाइप आफ फाइप सो एक्जेक्ली पाउत पर क्या टेपिनिशन है बड़ी पर देफिनीशन भी यही बानी जाएगी न minus 5 5 minus 5 5 minus 5 वोलेको सो यह 0-0 जिसी लेफ-टन रिमित रिटने मिट अर्फंच्टन की यह कै लिमिकल महिए limitable value of effects extending towards negative side of 5 equal to limitable value of effects extending towards positive side of 5 equal to f of 5 or equal to joby answer as 0 so so effects is continuous at effect is continuous in domain 2 that is at x equal to 5 domain 2 continue that means at x equal to 5 अब तीनों केसे को मर्च करके फाइनली एक निया कर सकते हैं जब वो and 3 we get we get fx is continuous everywhere fx is continuous everywhere in its domain in its domain और इसकी domain है सारे के सारे हमने रियल नमर को ब्रेक किया था अब मर्च कर दिया तो वापस रियल नमर बन गए और आप सोचो जड़ा इसके ग्राफ कहीं भी ब्रेक नहीं होगा कहीं से भी स्टार्ट हो जाएगा तो पैन उठाने की तो जड़त नहीं पड़ी ऐसे मत सोचा क थोड़ा सा आई अग्री तो थोड़ा सा बोरिंग था पोशिश करी हलका सा इंट्रस्टिंग नाने की अगले कुशन कर देख ओके या तक कांपर कहां था थैंकि तो मच पर लिस्टिंग थे थे लिए